रोजाना ताजा खबरे पाने के लिए सब्सक्राइब कीजे हमारे चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटस खबरे सबसे पहले कटान की भेंद चड़ गया पांच भी गे भूमी भी नदी में समाहित हो गई है कटान के भय से एक पीडित ने अपना पका मकान तोड़ना शुरू कर दिया है बाढ़व कटान पीडित सुरक्षित थिकानों की तलाश में निकल पड़े हैं महसी तेसी क्षित्र के गोला गरज के मजरा प्रधानपुर्वा गाउंग नेवासी रामतेज पुत्र गोदी लाल का मकान मंगलवार को घागरा की लाहरों में समाहित हो गया उनकी दो बीगे भूमी सहित एक एकड भूमे नदी की धारा में विलीन हो गई है जबकि जैवाशा पत्नी हरिद्वारी का मकान कटान के महाने पर पहुँच गया है एक एक पाई एकड ठाकर बनाए गए आशियाने को अपने ही हाथों से गिरा रहे हैं ग्रामीनों का कहना है कि जिस गती से घागरा बढ़ रही का टान्वा बाढ़ की आशंका बढ़ गई है घागरा का टान्व शुरू बेहराईच के महसी, कैसरगमनज, नानपारा वमोती पुरतेसी क्षेतर में घागरा वसरियू नदी हर वर्ष तान्व मचाती है इस वर्ष भी घागरा में प्रलहमा चाना शुरू कर दिया है वहीं पहाड़ों पर हो रही बारिश के कारण नदी का जल स्तर बढ़ना शुरू हो गया है यदि इसी तरह बारिश होती रही तो महसी तेसी क्षेतर के 34 गावों में बाढ़ की स्थिती पैदा हो जाएगी इन गावों के लुगों को बाढ़ का भय सत्ताने लगा है बाढ़ाने पर महसी तेसी के मंगलप पुर्वा, खरकटन पुर्वा, हचदेवरी, चुरई पुर्वा, मांजा दरिया बूर्द, पिप्री, पिप्रा, कायमपूर, जर्मापूर, गोला अमनज, कोठार, यादव पुर्वा, बर्वा बेहर, सिलोटा, मथुरा पुर्वा, जमला पुर्वा, चत्र पुर्वा, गोरिया, धनावा, बक्याना के कोठार, मुडखलिया, डिहुआ, टेप्रा, रामसाहय पुर्वा, बसावनबेली, चमानपूर्वा, भड का आधी गाउंग बाढ़ से घिर जाते हैं, तेसील्व ब्लोक मुख्याले का संपर कट जाता ह दोहरी माच जहलते हैं, बाढ़ वकटान, पीडित बाढ़ वकटान को लेकर, दहशत अच्जदा पीडित परिवार प्रकृति की दोहरी माच जहलते हैं, एक तरफ घर बार घागरा में विलीम हो जाने पर वे बेघर हो जाते हैं, तो दूसरी तरफ ग्रिहस्ती व परिवा बच्चा पाना भी चुनावती बंडाता है। ऐसे में विपदा आने पर वे परिवार को देखें या ग्रहस थी। साल दर साल कटान वबार का धंश जेल रहे पीडितों के माथे पर फिर चिंता की लकीरें पढ़ने लगी है।